जय हिंद ऑल ऑफ यू। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही मज़े में होंगे और अपने स्टडी पर ध्यान दे रहे होंगे। तो बच्चों, हम इस वीडियो में अपने प्रीवियस वीडियो को ही आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे class10th CBSE and MP board के पर्सपेक्टिव में चैप्टर नंबर 3, जी हाँ, जिसका नाम है pair of linear equation in two variable. इससे पहले भी हमने वीडियो में इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन, देन इस चैप्टर की अप्रोच, सॉल्व करने की अप्रोच क्या है, क्या-क्या मेथड्स हमको स्टडी करनी है, हमने सब कुछ डिस्कस किया हुआ है। तो हम उन्हीं लेसन्स को, उन्हीं वीडियो को आगे बढ़ाते हुए आज बात करेंगे pair of linear equation को सॉल्व करने की substitution method को। जी हाँ, pair of linear equation में हमने इंट्रोडक्शन में समझा था, हमारे पास ग्राफिकल METHOD है एंड एक METHOD है METHOD of algebra. Graphical METHOD को हमने बहुत ही प्यारे तरीके से समझा, उसके सम भी किए, उसको कैसे अप्लाई करना है, सब कुछ हमने किया है। इसके पहले इस चैप्टर की वीडियो को आप देख सकते हैं, तो आपको पूरा वीडियो क्लियर हो जाएगा। आज हम बात करेंगे METHOD of algebra के अंदर फर्स्ट METHOD, जिसका नाम है substitution method. Substitution method को हम अप्लाई करेंगे pair of linear equation in two variable को सॉल्व करने के लिए। तो बच्चों, आप इस लेसन को, इस वीडियो को पूरा ही देखिए ताकि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाए कि हम substitution method को कैसे अप्लाई करते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे एक सम के साथ, और वो सम मैं आपकी एनसीईआरटी बुक से ही प्रेफर करता हूं। तो सबसे पहला सम हमारे पास कुछ ऐसा है, x plus three y minus six equals to zero and second equation हमें दी गई है two x minus three y minus twelve equals to zero. आप बहुत ही ध्यान से देखिए तो आपको pair of linear equation given है। अब pair of linear equation को सॉल्व करने के लिए आज की हमारी METHOD क्या होने वाली है बच्चों? Substitution method. किस METHOD से हम सॉल्व करना सीखेंगे आज? Substitution method से। तो substitution method होती क्या है, इसको अप्लाई कैसे करना है, आज हम इस लेसन में यही बात करेंगे।
तो वर्ड आता है substitution. Substitution मतलब सब्सटीट्यूट करना, एक वैल्यू को दूसरी वैल्यू से रिप्लेस कर देना। तो इसी वर्ड को हम आगे बढ़ाएंगे और हम बात करेंगे इस METHOD के स्टेप्स की। तो इस METHOD को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको जो दो pair of linear equation दी गई हैं, इनमें से हमने फर्स्ट इक्वेशन कंसीडर कर ली। हमें जो फर्स्ट वन गिवन है, let this is equation 1 and this is equation 2। अब स्टेप 1 ये कहता है बच्चों कि हम किसी भी एक इक्वेशन को रीराइट करेंगे, हम किसी एक इक्वेशन को किसी एक वेरिएबल में चेंज करेंगे। इट मीन्स हम इनमें से सबसे पहले किसी एक इक्वेशन को सिलेक्ट करेंगे। तो मैंने इक्वेशन नंबर 1 सिलेक्ट की है, आप चाहें तो इक्वेशन नंबर 2 भी कर सकते हैं। इसके बाद वाले समय हम कोशिश करेंगे कि हम इक्वेशन नंबर 2 को ही सिलेक्ट करें, पर चूंकि पहला समय तो हमने METHOD के अकॉर्डिंग इक्वेशन नंबर 1 को ही सिलेक्ट किया। By equation 1, x plus three y minus six equals to zero. हम इस इक्वेशन को चेंज करेंगे in term of one variable. How, कैसे बेटा? तो हम इसको ऐसा कर सकते हैं क्या, 6 इस साइड आके हो जाएगा पॉजिटिव, थ्री वाई इस साइड हो जाके हो जाएगा माइनस थ्री वाई। तो आपको पता चलेगा आपने इक्वेशन 1 की हेल्प से इसको रीराइट, इसको चेंज किया है in term of one variable. It means यहाँ पे हम y की वैल्यू इंसर्ट कराएंगे जिसके बेस पर हमको x का डेटा फाइंड हो जाएगा। या हम ये भी कह सकते हैं हम x के प्लेस पे अब क्या पुट कर सकते हैं, 6 माइनस थ्री वाई। तो चलिए जो आपने वैल्यू फाइंड की है वन वेरिएबल में, इस वैल्यू को हम पुट करेंगे इक्वेशन नंबर 2 में x के प्लेस पे। जी हाँ, देखो हमने x की वैल्यू निकाली है तो ये वैल्यू हम इक्वेशन नंबर 2 में x के प्लेस पे पुट करेंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, put this value in equation 2। जी हाँ, हमने इक्वेशन 1 से वैल्यू निकाली है तो हम इक्वेशन नंबर 2 में पुट करेंगे। इक्वेशन 2 क्या है बच्चों, x के प्लेस पर 6 माइनस थ्री वाई, पीछे आपके पास थ्री वाई, देन आपके पास माइनस ट्वेल्व इक्वल्स टू ज़ीरो। अब हम इसको सॉल्व करना चाहेंगे तो हम क्या कर सकते हैं बेटा, इसका ब्रैकेट ओपन कर सकते हैं। ब्रैकेट ओपन करने पर कितना हो जाएगा ये 12 minus six y minus three y equals to, नहीं अभी माइनस ट्वेल्व भी है। अब हम minus six y minus three y को ऐड करके क्या लिख सकते हैं, माइनस नाइन वाई।
Then 12 माइनस 12 आपस में क्या हो जाएगा बेटा जी, कैंसिल, तो हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पे 0। Then y equals to 9 0 के डिनोमिनेटर में आएगा, तो हम ये कह सकते हैं 0 यदि किसी भी नंबर से डिवाइड होगा तो इट मीन्स 0 ही आंसर आएगा। तो हम कह सकते हैं y की वैल्यू यहाँ पे क्या फाइंड हो गई हमारे पास, 0। हमारे पास एक वेरिएबल y की वैल्यू आ चुकी है। अब हम इस वैल्यू को पुट करेंगे वापस इक्वेशन नंबर 3 में y के प्लेस पे और x का डेटा फाइंड करेंगे। तो हम क्या कह रहे हैं, put this value in equation 3। Equation 3 क्या थी बच्चों, x equals to 6 minus 3। Y के प्लेस पे क्या डेटा फाइंड हुआ है, 0। तो x का डेटा 6 माइनस 0, x equals to 6। तो आप देख सकते हैं कितने प्यारे तरीके से हमने वेरिएबल y की वैल्यू फाइंड की है और देन वेरिएबल 6 वो x की वैल्यू 6 फाइंड की है। इस METHOD को आप थोड़ा सा एनालाइज करिए तो मैं आपको कहना चाहूँगा सबसे पहले हमने इक्वेशन 1 को सॉल्व किया, इक्वेशन 1 को रीराइट करके, अपडेट करके, चेंज करके किस फॉर्म में, किसी एक वेरिएबल के फॉर्म में चेंज किया। इस वैल्यू को हमने पुट किया इक्वेशन नंबर 2 में x के प्लेस पे, इसलिए इस METHOD का नाम क्या है, substitution method. आप x की वैल्यू को इक्वेशन 1 से निकालकर इक्वेशन 2 में पुट कर रहे हैं। इक्वेशन 2 को जब हमने सॉल्व किया वैल्यू पुट करके तो हमारे पास ऑटोमेटिक वैल्यू y की फाइंड हो गई है। अब इस वैल्यू y को हम पुट करेंगे इक्वेशन 3 में यहाँ पर बच्चों, और किसका डेटा निकालेंगे, वेरिएबल x का डेटा फाइंड करेंगे। हम क्या कर रहे हैं इस METHOD में, एक प्लेस से वैल्यू को निकाल कर दूसरे प्लेस में क्या कर रहे हैं, पुट कर रहे हैं। हमने इक्वेशन 3 का डेटा इक्वेशन 2 में पुट किया, देन हमने y का डेटा इक्वेशन 3 में पुट किया, इसलिए इस METHOD को कहते हैं हम substitution method. एक वैल्यू को दूसरे प्लेस पे क्या कर रहे हैं हम, पुट कर रहे हैं। तो ये आपका पहला क्वेश्चन था जिसको हमने सॉल्व किया है substitution method से। आप वीडियो को पॉज करके इसको नोट डाउन कर सकते हैं। देन हम बात करेंगे इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन की। तो चलिए मैं इसको रफ कर देता हूं और देन हम बात करेंगे इसके सेकेंड क्वेश्चन की। देखो बेटा, हमने जो फर्स्ट क्वेश्चन लिया है इसमें हमने इक्वेशन y को ही पिक करके सेलेक्ट करके चेंज किया था, हाँ या ना। अब हम एक क्वेश्चन लेते हैं जिसमें हम इक्वेशन 2 को सिलेक्ट करेंगे और देन उसको हम चेंज करेंगे in term of one variable. तो पहले मैं इसको रफ कर देता हूं।
बस आपको ध्यान ये देना है कि आपको जो भी pair of equation, pair of linear equation given होगा, ध्यान से एनालाइज करना है और ये चेक करना है कि हम इक्वेशन वन को सिलेक्ट करें या इक्वेशन टू को। आप किसी भी एक इक्वेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई नीड नहीं है कि हमेशा हम इक्वेशन वन को ही सिलेक्ट करें और इक्वेशन टू को सिलेक्ट ना करें। It depends on your choice, जैसी आपकी इच्छा आप वैसा चूज कर सकते हैं। तो मैं एनसीईआरटी का एक सम और पिक करता हूँ। एनसीईआरटी का एक सम कुछ ऐसा है हमारे पास, seven x minus fifteen y equals to two, equation one, clear. Second equation हमारे पास दी गई है x plus two y equals to three. अब आपके ऊपर है कि आप इन दो इक्वेशन में से किस इक्वेशन को सिलेक्ट कर रहे हैं सॉल्व करने के लिए, तो आपकी इच्छा है बेटा। इसके पहले सम में मैंने फर्स्ट इक्वेशन को सिलेक्ट किया था, आप सभी ने देखा। तो अब हम कोशिश करते हैं कि इस इक्वेशन में हम इक्वेशन नंबर टू को सिलेक्ट करके सॉल्व करना स्टार्ट करें। तो मैंने इक्वेशन टू का सिलेक्शन किया, तो मैं क्या लिखूंगा, from equation two x plus two y equals to three. हम इसको रीराइट कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं in term of one variable. तो क्या मैं x equals to three minus two y लिख सकता हूँ? देख लीजिए आप, आराम से देख लीजिए, हाँ या ना, लिख सकता हूँ। अब ये डेटा हमने इक्वेशन नंबर टू से फाइंड आउट किया है ना, तो अब हम इस डेटा को इक्वेशन वन में x के प्लेस पे सब्सटीट्यूट करेंगे, पुट करेंगे। तो कैसे करेंगे बच्चों, देखो, put this value in equation number first, ठीक है। सेवन अपनी प्लेस पे है, x के प्लेस पे हम क्या रखने वाले हैं, three minus two y minus fifteen अपनी प्लेस पर इक्वल्स टू टू। अब हम इसको बहुत ही प्यारे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करेंगे सॉल्व बेटा, ब्रैकेट ओपन करेंगे सबसे पहले। ब्रैकेट ओपन होकर क्या हो जाएगा ये हमारे पास twenty one, then seven to ज़ा fourteen y, then minus fifteen y equals to two. Clear बेटा? आगे देखो, minus fourteen y minus fifteen y add हुए कितना बना लेंगे हमारे पास, माइनस ट्वेंटी नाइन वाई।
और 21 पॉजिटिव डेटा जब ट्रांसफर होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी वन। क्लियर? अब ये सॉल्व होके बना लेगा माइनस नाइनटीन, ये हो जाएगा minus twenty nine Y. Y का डेटा आप क्या बता सकते हैं, minus nineteen upon minus twenty nine, minus से माइनस कैंसिल, तो y का finally data nineteen upon twenty nine find हो गया है। क्लियर? क्लियर आप सभी को चेक कर लीजिए, कोई समस्या लग रही हो तो चेक कर लीजिए बेटा। अब हम इस वैल्यू को पुट करेंगे इक्वेशन नंबर थ्री में y के प्लेस पर और हम फाइंड करेंगे वैल्यू ऑफ x। क्लियर? देखिए put this value in equation three, x हमारे पास है थ्री माइनस टू और y के प्लेस पे क्या रखूंगा मैं, nineteen upon twenty nine. It is clear to everyone. चलिए अब हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। हाउ, कैसे बेटा जी, थ्री माइनस टू का मल्टीप्लाई नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट अपॉन ट्वेंटी नाइन। क्लियर आया ना? अब हम एलसीएम क्या बन जाएगा यहाँ पे, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन थ्री ज़ा एट्टी सेवन माइनस थर्टी एट, आप एट्टी सेवन माइनस क्या करेंगे, thirty eight. It is clear? Eighty seven में से थर्टी एट को आप माइनस करेंगे, इट मीन सेवनटीन माइनस एट हो जाएगा कितना, नाइन, और ये हो जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन ट्वेंटी नाइन। एक बार चेक कर लो बेटा, माइनस मैंने सही किया है क्या? यस सही है। तो ये कौन सा डेटा हमारे पास फाइंड हो गया है, x का। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से हमने वेरिएबल x की वैल्यू भी फाइंड कर ली है, which is equals to forty nine upon twenty nine. ये मेथड्स होती हैं substitution method. इस मेथड को आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लीजिए। हमने इक्वेशन टू को पिक किया, इक्वेशन टू से हमने वेरिएबल x की वैल्यू निकाली इन टर्म ऑफ y। इस वैल्यू को हमने इक्वेशन वन में x के प्लेस पे पुट किया, देन हमने इसको सॉल्व करके वेरिएबल y की वैल्यू निकाली। इस वैल्यू को वापस हमने इक्वेशन थ्री में पुट करके वेरिएबल x की वैल्यू को सॉल्व किया है। एक प्लेस से वैल्यू को निकाल के दूसरे प्लेस में वैल्यू को हम रख रहे हैं, इसलिए हम इस मेथड को कहते हैं substitution method. तो बच्चों उम्मीद करता हूं आपको इन दो सम से substitution method क्लियर हो गई होगी। आप इस क्वेश्चन को भी वीडियो को पॉज करके आराम से नोट डाउन कर सकते हैं, अपने नोट्स बना सकते हैं।
आपको जो भी समस्या परेशानी लगी हो, ना समझ में आया हो या कुछ और आपकी फरमाइश हो, डिमांड हो, तो आप मुझको कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हम इस चैप्टर को आगे प्रोसीड करेंगे और हम अगले लेसन में फिर कुछ नए सवालों को लेकर आएंगे और बात करेंगे substitution method के बाद कि जो मेथड हमारे पास है मेथड ऑफ अलजेब्रा सेक्शन में। तब तक के लिए सभी को जय हिंद, take care all of you.